तो बॉर्णिंग फ्रेंड्स आज का टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं आज का टॉपिक हमारा है इन पॉटेंस ओफ माक्रो एकोनोमिक्स और यह आपका मतलब आप बोल सकते हो लास्ट ही टॉपिक है इसके बाद एक छोटा सा डिस्टिविंग्श है वो शॉट में हम देख ल चाहिए हैं functioning of an economic इसका मतलब macro theory जो है वो economic के functioning को मतलब economic कैसे function perform कर रहा है उसको analysis करने में हमें help करता है और साथ में उससर related idea suggestions वो हमको provide करता है मतलब पहले economic कैसे function कर रहा है उसको analysis कैसे करना है वो हमें सिखाता है उसमें जो भी दिक्कते आ रही है उससे related solution प्रोवाइट करने की हमें ये कोशिश करता है कौन सी theory, macro theory और इसमें जैसे आपको paragraph कैसा दिया है वो देख लो, macro is a deal gives an idea for the functioning of an economic system, it helps to understand behavior pattern of aggregate variables, इसका मतलब सबसे पहला point क्या कह रहा था, कि एक idea प्रोवाइट करता है कि economic variable कैसे analysis किया जाए, उसके बाद ये बहुत सा ये variables को analysis करता है, मतलब understand करवा के देता है आपको, variables मतलब अलग-अलग changes, economic में जो changes आते हैं, phases से economic गजरता है, उन सब को समझने में, हमें ये, समझने में, हमें ये theory help करती है, अब ये जो variables है, ये क्या, जैसे कभी lockdown चल रहा है, कभी economic बहुत जादा boom पे चल रहा है, कभी inflation बहुत जादा है, महंगाई बहुत जादा बढ़ गई, कभी महंगाई बहुत जादा कम हो गई, कभी किसी चीजों की कमी हो गई, कभी कोई चीज बहुत जादा बढ़ गई, मतलब ये सब जो phases हैं, इससे समझने में, हमें ये theory help करती है, इसलिए पहला point क्या है, economic functioning कैसे perform कर जादे हैं, जैसे हम लोग अभी मैं example आपको दे रहा था ना, कि economic में कभी lockdown हो जाए, कभी मतलब boom हो जाए, कभी आपका depression period आजाए, कभी inflation period आजाए, तो ये fluctuation ही तो है, economic कैसा एक phase में नहीं चलता, economic में up and downs आते रहते हैं, डवलप्मेंट कभी हो रहा है, कभी नहीं हो रह रहा है, तो ये सब चीजें हमेशा होते रहेगी economics में और यही fluctuations की बात हो रही है, कि उतार चड़ा होते रहेंगे, जैसे कभी किसी अपने देश की income बढ़ गई, कभी कम हो गई, कभी output बढ़ गया, कभी कम हो गया, कभी employment generate हो गया, कभी नहीं हुआ, तो ये जो चीजें हैं इसको समझने में ये थेरी हमें help करती है, चीक है, और of course ये जो problems हमको सामने दिखती है, जैसे unemployment आ गया, under employment आ गया, ये दिक्कते हैं या नहीं है, ये भी तो variables हैं, ये भी तो economic fluctuations हैं, तो इसमें इसको solution provide करता है, ये जो problem हमारे सामने आया, उस से related solution provide करकर उसको solve करने के हैं, इसका मतलब economic fluctuation जो भी आएंगे, उसको समझना और उस से related कहीं न कहीं कुछ न कुछ solution provide करना, ये थेरी हमको इस तरह से help करती है, चीक है, okay, third point क्या रहा है, national income, अब ये national income क्या है, third point हमारा है, इसको, इसके लिए कैसे importance आ गया, तो study of macroeconomics has broad forward immense importance of the study of national income and social account, इसका मतलब यहाँ पे third point जो है, हमको national income और social accounting को study करने में ये थेरी हमको help करती है, अब ये national income आपको पता है कि पूरी देश की income, और social accounting, ये क्या मतलब होता है, social account, social account मतलब जैसे अपने देश में मतलब finance ministers हैं, बहुत सारे अलग-अलग ministers हैं, तो उनका कुछ न कुछ दाइत वो है हमारे देश के लिए, ठीक है, कुछ न कुछ वो लोग monitor करते हैं, और उनको जवाब देना है public को, मतलब जो भी tax का पैसा जमा होता है, जो भी government के पास income होती है, हम लोगों के तरब से, तो वो पैसा कहीं न कहीं use आना चाहिए अपने economic में, नहीं तो अगर वो use नहीं आएगा तो जवाब कैसे देंगे, इसका मतलब social accounting कहीं न कहीं हैं, उनकी जिम्मधारी कहीं न कहीं हैं, हमारी जैसे जिम्मधारी है, वैसे उन लोगों की भी बड़ी जिम्मधारी है, तो उसको समझने में हमें ये थेरी help करती है, without a study of national income, मतलब national income पढ़े बिना आप ये नहीं जान सकते कि economic policy कैसी बन रही है, economic policy सही है या फर नहीं है, मतलब अगर कोई government आती है, वो अच्छी policy बनाती है, तो आपकी income बढ़ेगी, हर एक इनसान की income बढ़ेगी, अगर हर एक इनसान की income बढ़ रही है, तो national income बढ़ रही है, अगर national income बढ़ रही है, तो of course policy बहुत अच्छी बन रही है, और policy अच्छी बन रही है, तो इसको समझने में हमें ये theory help कर रही है, कि हमें ये policy अच्छी है इसको अपनाया जाए और इससे जो दिक्कते आती हैं उसको समझने में ये theory हमको help करती है ओके तो national income third point था three point हो चुके हैं मतलब पहला तो economic का function कैसे perform होता है उससे related idea हमको provide करता है second क्या economic fluctuation जो economic में variables आते उसको समझने में help कर रहा है तीसरा क्या national income national income को समझ कर social accounting को समझ कर हमें यहां पर यह theory policy बनाने में help करता है right fourth point क्या रहा economic development बहुत सारे ऐसे advanced studies हैं मतलब macro के macro theory के course जो हमें economic development को समझने में economic problem को समझने में help करती है अब यह जो problems है developing देश जो face करते हैं developing देश जैसे अपना देश है अपना देश developing देश है इंडिया और इसमें बहुत सारी दिक्कते हैं जैसे गरीबी की दिक्कते हैं poverty की दिक्कते है inequality of income and wealth किसी के पास बहुत जादा income है wealth है किसी के पास कुछ भी नहीं है तो यह inequality जो है इसको समझने में हमें यह theory help करती है और उस related problem कैसे solve किया जाए उसमें solution भी provide करती है जैसे अभी आप देखो कि किसी कि lifestyle बहुत बड़ी अच्छी होती है मतलब सुबह सुबह उटका एकदम fruit juice पीना ठीक है कार में ही घुमना इसी में ही रहना यह stand of living है अलग-अलग लोगों की अलग-अलग stand of living होती है अब यह जो stand of living है वो किस पे depend है उनकी income पे उनकी income अच्छी हो रही इसलिए उनकी stand of living अच्छी है हमारी नहीं है इसलिए न next point performance of an economic economic performance कैसा चल रहा है उसको समझने में थेरी हमें help करता है अब यह performance कैसे पता चलेगा देश के performance अपने economic performance national income को ध्यान में रख कर national income को analysis कर कर ठीक है मतलब national income is the tools for measure of a performance मतलब national income एक ऐसा मतलब माध्यम बोल सकते हो और जिससे हम लोग क्या कर सकते है national income के through हम अपने देश की performance को जान सकते हो समझो कि सोचो सबके पास भरपूर income है मतलब कोई गरीब नहीं है किसी देश में तो सोचो उस देश का performance क्या होगा अच्छा होगा और किसी देश में समझ लो कि कुछ लोगों के पास income अच्छी है कुछ बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास income ही नहीं है बहुत सारे वो देश अच्छा है जहां पर बहुत सारे गरीव हैं सिंपल सी बात ना कि यह जो national income की बात हो रही है national income के थुरू हमको यह पता चलता है कि economic performance कैसा है और यह economic performance जानकर हम देश की development को जान सकते हैं कि वो देश कितनी तरक्की कर रहा है हम compare कर सकते हैं चाहिए तो of course यह point हमक यही बताने की कोशिश कर रहा है फिफ्ट वाला जो point है कि national income एक ऐसा tools है जिससे हम यह जान सकते हैं कि लोगों की income कैसी है हम यह जान सकते हैं कि goods and services कितना ज़्यादा production हो रहा है हम यह जान सकते हैं हम compare कर सकते हैं एक देश से दूसरे देश को या फिर one year से second year को चाहिए कि यहाँ इस साल इतनी national income थी इस साल इतनी है पिछले साल ज्यादा क्यों ही तो उसको हम analysis कर सकते हैं और उसी तरीकों को हम यहाँ पर carry forward या फिर कम हुआ होगा तो हम वो गलतिया ना करें चाहिए तो इसमें भी यह theory हमको help कर रही है ओके next point study of macro variables बहुत सारे variables हमने इस example देखे थे variables बहुत सारे होते हैं यहाँ पर भी दिया है जैसे total income output हो गया employment हो गया general price level हो गया यह बहुत सारे variables है मतलब output मतलब क्या कि अपने देश में जो जैसे farmers खेती करते हैं तो उनका जो production है वो भी output है मैं जो service दे रहा हूँ that is also output ठ मतलब कमतनी जो product बनाती है वो भी output है output सब कुछ है तो इसका मतलब macro variables हमको यह study करने में help करता है कि output कितना है output बढ़ा या फर नहीं बढ़ा output increase हो रहा है या फर नहीं और खीकि output बढ़ेगा तो total income बढ़नी चाहिए employment generate होनी चाहिए और general price level भी ब्राबर होनी चाहिए इन युआ को समझने में ये theory हमें help करती है इसलिए theory का importance है अब level of employment अब level of employment ऑसको जानने में ये theory हमको help करती है macro theory कैसा है कि employment अब employment क्या मतलब employment मतलब क्या सब जब को सबको अगर रोजगार मिल रहा है तो that is the concept of employment और unemployment रोजगार बेरोजगार जिसको हम लोग कहते हैं कि हाँ आप पढ़ लेके हैं लेकिन आपके वास कोई काम नहीं है नौकरी मिलने रही है that is the concept of unemployment तो उसको समझने में ये थेरी हमको help करती है मतलब level of employment कितना है ज़्यादा है कि कम है ज़्यादा है तो क्यों ज़्यादा है कम है तो क्यों कम है इन सब चीजों को समझने में ये थेरी हमको help करती है तो इस थेरी का कही ना कही importance तो है ये थे पूरे 7 points और इसे साब से ही चाप्टर हमारा पुरा कम्प्लीट होता है जाएं नेक्स वीडियो में देखते हैं कि कुछ नहां पढ़ते हैं नहां कुछ जाने की कुशिश करते हैं ओके तब तक ले अवा नाइस रे थैंक यू बाई